अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome back to the channel FAISAL SIRS ACADEMY। जैसे कि आप सबको पता है, BG 6th semester की वीडियो सीरीज़ हमने स्टार्ट की है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन एंड पब्लिक पॉलिसी के हवाले से, बैच 2019 एंड backlog बैच 2018। एक वीडियो तो हो गया, अब ये इस वीडियो सीरीज़ का दूसरा वीडियो है। प्रीवियस वीडियो लेक्चर में हमने डिस्कस किया था meaning and introduction of public administration, जिसमें हमने डेफिनेशन भी एक देखी है और इंट्रोडक्शन भी आपको मैंने बता दी है। तो आज का जो ये वीडियो रहेगा इसमें हम डिस्कस करेंगे nature, what is the nature of public administration and scope. तो वीडियो को लास्ट तक देखना। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को बाकी स्टूडेंट्स तक भी पहुंचा दीजिए ताकि वो भी अच्छे कंटेंटेड, अच्छे क्वालिटी का मटेरियल पा सकें और एग्ज़ाम में आसानी से लिख सकें। और Whatsapp group की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहाँ से मैं अक्सर पीडीएफ्स, मॉक टेस्ट्स और फ्री मटेरियल आपको प्रोवाइड करता हूँ। नीचे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में मैंने पिन करके रखी है Whatsapp group की लिंक, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। तो आज का टॉपिक है हमारा that is nature of public administration. देखिए ये दो चीज़ें हैं, एक होता है नेचर और दूसरा होता है स्कोप। नेचर क्या होता है और स्कोप क्या होता है, अगर आप वर्ड मीनिंग समझोगे तो आपके दिमाग में ऑटोमेटिकली कुछ पॉइंट्स आएंगे। जब हमने एक वीडियो प्रीवियस वीडियो में ये कहा था कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन होता क्या है, तो आप खुद भी लिख सकते हो। जब आपको हेडिंग की जो नॉलेज होती नहीं है फिर आप क्या लिख पाओगे। नेचर होता है वो एक्टिविटीज़ जो एक ऑर्गेनाइजेशन में परफॉर्म की जा रही है, वो एक्टिविटीज़ जो एक डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में परफॉर्म की जा रही है, तो वो एडमिनिस्ट्रेशन का नेचर कहलाता है, या उस ऑर्गेनाइजेशन का नेचर कहलाता है जिस ऑर्गेनाइजेशन में वो एक्टिविटीज़, वो काम किए जाते हैं, राइट। अब है स्कोप। स्कोप होता है दायरा। मान लो आपको मैं यहाँ पर एग्जांपल के तौर पर, मान लो एक छोटा सा जो तिनका है, यहाँ पर एक डॉट है, इसके आसपास का ये जो दायरा है ना, ये इसका स्कोप है, राइट। इसी तरह से इस सब्जेक्ट का क्या स्कोप है, इस सब्जेक्ट का क्या दायरा है, कहाँ से हम इस सब्जेक्ट को स्टडी कर सकते हैं, क्या क्या इस सब्जेक्ट में आता है, वो इस सब्जेक्ट का स्कोप बनेगा। वो हम नीचे डिस्कस भी कर लेंगे या नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में हम करेंगे discuss nature of public administration. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा नेचर क्या है और स्कोप क्या है। बाज़ औक़ात आपके एग्जाम में आता है what is the nature of public administration, तो आप स्कोप लिख देते हो, स्कोप आता है तो आप नेचर लिख देते हो। इसलिए आपको ये समझना ज़रूरी था। नेचर की जहाँ तक हम बात करेंगे तो जब हम नेचर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का स्टडी करेंगे तो इसमें क्या है कि सबसे पहले हमारे पास दो नज़रिया आते हैं। उन्हीं दो नज़रियाओं के हेडिंग में जो है हमें पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का नेचर बताना है, राइट। एक होता है इंटीग्रल व्यू दूसरा होता है मैनेजरियल व्यू। इंटीग्रल व्यू क्या है, क्या होता है यहाँ पर और मैनेजरियल व्यू क्या होता है, आपको ऐसे ही डिटो एग्जाम में भी लिखना है। इंटीग्रल व्यू की जहाँ तक हम बात करेंगे, इसमें वो एक्टिविटीज़ आते हैं which are manual, clerical, managerial. Simple words में अगर कहेंगे हम, वो वो काम जो एक टॉप ऑफिशियल से लेकर पियान तक या पियान से लेकर टॉप ऑफिशियल तक जितनी भी एक्टिविटीज़ हो रही हैं वो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का पार्ट है। इस एग्जाम्पल को हम ऐसे भी कह सकते हैं, पीएम प्राइम मिनिस्टर अगर हम एक स्टेट का लेंगे उससे लेकर, ये मान लो यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर है, इससे लेकर एक तहसीलदार तक जितनी भी एक्टिविटीज़ हो रही है, जो भी काम किए जा रहे हैं, इसमें पियान भी आएगा, इसमें एडीसी भी आएगा, इसमें डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर भी आएगा, इसमें सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस भी आएगा, इसमें डीएसपी भी आएगा, सारे, यानी इसमें छोटा बड़ा नहीं देखा जाता है। तो इसमें जो भी एक्टिविटीज़ किए जा रही हैं वो होती हैं इंटीग्रल व्यू, वो होती हैं इंटीग्रल एक्टिविटीज़, राइट। सिंपल छोटे मोटे लफ्ज़ों में अगर कहेंगे हम, वो सारी काम जो पियान से लेकर एग्जीक्यूटिव ऑफिसर तक जो होती हैं वो होती हैं public administration, which is known as the part of public administration. तो ये आता है इंटीग्रल व्यू में। अब है यहाँ पर एक डेफिनेशन जो आप इसके नेचर में लिख सकते हो, लेकिन under the heading of integral view. आप ये मत लिखना कि इस डेफिनेशन को आप लिखोगे नीचे मैनेजरल व्यू में तो इसमें आपके मार्क्स कम आ सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इरेज करता हूँ ताकि आपको जो है फिर अच्छे से देखने को मिलेगा। वेट जस्ट अ सेकंड। अब है यहाँ पर डेफिनेशन एल डी वाइट की, इन्होंने क्या कहा है, public administration consists of all those operations having for their purpose the fulfilment और एनफोर्समेंट ऑफ पब्लिक पॉलिसीज। यानी वो सारे ऑपरेशंस, वो सारे एक्टिविटीज़ जो किसी चीज़ को अचीव करने के लिए किए जा रहे हैं, जो पब्लिक पॉलिसी को एनफोर्स करने के लिए किए जा रहे हैं, अचीव करने के लिए किए जा रहे हैं, तो उसको हम कहेंगे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। अब इसके एक्टिविटीज़ की जहाँ तक हम बात करें, एडवोकेट्स की जहाँ तक हम बात करेंगे, या हम दूसरे लफ्ज़ों में कहें, कहेंगे सपोर्टर्स, एडवोकेट्स वही होते हैं। तो इंटीग्रल व्यू के जो एडवोकेट्स थे, सपोर्टर्स थे, वो था एल डी वाइट है, उनमें से वुड्रो विल्सन है, जॉन पिफनर है, डिमॉक है। तो वुड्रो विल्सन को जो है फादर ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन भी कहा जाता है, ये आप याद रखिएगा, मैंने पहले वीडियो में नहीं बताया था, तो यहाँ से आप ये याद रख सकते हो। तो यहाँ पर भी आपका एक क्वेश्चन बन सकता है कि write down the three names of advocates of integral view of public administration. तो आपको वहाँ पर इनके जो है सपोर्टर्स थे इंटीग्रल व्यू हेडिंग के अंडर में जो आते थे, जिन्होंने इंटीग्रल व्यू को अपनाया था, तो उसमें से एल डी वाइट है, वुड्रो विल्सन है, जॉन फिफनर है, डिमॉक है। आजकल के एग्जाम थोड़ा टफ होते हैं, इसलिए ये चीज़ें आपको खुद यहाँ पर जहन नशीन करना चाहिए। अब है यहाँ पर next, that is managerial view. Managerial view का क्या मतलब होता है ये हम यहाँ पर समझ लेंगे। तो यहाँ पर जो मैंने टेक्स्ट लिखा है इसमें आप ये देख सकते हैं, यहाँ पर Only with activities of executive branch, जो एग्जीक्यूटिव ब्रांच के साथ जो एक्टिविटीज़ डील करते हैं उनके साथ जो भी लोग डील करते हैं वो मैनेजरल व्यू में आते हैं। In another words we can say that all the all those persons who are involved in performing managerial activities. Managerial activities में क्या क्या आता है? फॉर एग्जांपल एक डिस्ट्रिक्ट को अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर अगर आप देखोगे डीएम, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, उसकी जो एक्टिविटीज़ हैं, जो टॉप लेवल की एक्टिविटीज़ होगी, मैंने नीचे लिखा है activities of only the top persons are called managerial activities. एक कॉलेज को अगर आप लोगे तो कॉलेज में जो प्रिंसिपल होगा उसकी जो एक्टिविटीज़ होंगी, उसका जो काम होगा वो होता है मैनेजरल एक्टिविटीज़। उसका काम होता है कमांड करना एम्प्लॉयज़ पर, जो उनके जूनियर्स होंगे वहाँ पर, जो उसकी एम्प्लॉय एम्प्लॉयज़ होंगे उन पर ऑर्डर्स देना, वही होती है managerial top level activities, top official activities. इसमें पियन का कोई रोल नहीं होता है, राइट। तो ये होती है मैनेजरल एक्टिविटीज़। तो यहाँ पर और एक डेफिनेशन है professor Luther Gulick, administration has to do with getting things done. तो इस डेफिनेशन से भी आपको समझ में आता है कमांड टाइप की है, command. Administration has to do with getting things done, कामों को करवाना है, यानी बॉस ने आपको बताया आपको ये काम करना है, यानी आपको करना ही है। तो इसमें जो है टॉप लेवल की एक्टिविटीज़ आती हैं। एडवोकेट जो है इस मैनेजरल व्यू के, इसमें आते हैं प्रोफेसर लूथर गुलिक, हर्बर्ट साइमन आते हैं, स्मिथ बर्ग आता है, थॉम्पसन आते हैं। तो ये हैं इसके एक्टिविटी एडवोकेट्स। तो ऊपर से नीचे तक इंटीग्रल व्यू से लेकर मैनेजरल व्यू तक जितनी भी एक्टिविटीज़ मैंने आपको बताया है, टॉप लेवल एक्टिविटीज़ या पियान की एक्टिविटीज़, वो काम जो उस सब्जेक्ट में किए जा रहे हैं वो आते हैं Nature Of Public Administration में। तो I hope कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित हुआ होगा। Thank you and thank you very much.